Hello everyone, welcome to zaika mazedaar. आज हमने बनाए हैं बहुत ही मज़ेदार से गोलाकबाब। कबाब बन के रेडी हैं। देखिए कितने सॉफ्ट और जूसी बने हैं, अंदर से बिल्कुल पक गए हैं, बहुत ही सॉफ्ट हैं। तो चलें रेसिपी शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल को Like और subscribe करना मत भूलिएगा। तो पहले हम Ingredients देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने ले रखा है मटन का कीमा और ये एक बड़ी प्याज, लार्ज प्याज को मैंने बारीक स्लाइस करके इसको तल लिया है। सूखे मसालों में देख लेते हैं। यहाँ मैंने ले रखा है धनिया पाउडर, चाट मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, अदरक का पाउडर, गरम मसाला, कुटी लाल मिर्च, भुना कुटा ज़ीरा है ये, और जायफल जावित्री को भी भून के मैंने इसका पाउडर बना लिया है। और Salt आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिए, मैंने आधा चम्मच लिया है क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है। बाइंडिंग एजेंट्स में मैंने लिया है कॉर्नफ्लावर और बेसन। बाकी चीज़ें देख लेते हैं। ये मैंने एक इंच के बराबर अदरक को चॉप करके रख लिया है और पाँच क्लोव्स गार्लिक के भी चॉप करके रख लिए हैं। ये सब कीमे में साथ में पिस जाएगा। लेमन जूस जाएगा। ये टेंडराइज़र है, अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप कचरी पाउडर या फिर कच्चा पपीता भी एक टेबल स्पून ले सकते हैं। पिसी हुई हरी मिर्च है, दही है और कोयला है धुनी देने के लिए। तो अब इसको पीसने के लिए हम फूड प्रोसेसर ले लेते हैं। तो सबसे पहले हमें अपनी सारी चीज़ों को पीसना है। तो इसमें मैं एक फूड प्रोसेसर में कीमा डाल दूँगी, साथ में प्याज चली जाएगी। अगर आपके पास फूड प्रोसेसर नहीं है तो आप अपने बुचर से कह के कीमे को दो से तीन बार मशीन से निकलवा लीजिएगा, वो काफ़ी बारीक हो जाएगा। उसके बाद अपने सारे मसाले इसमें डाल देंगे तो तब वैसे भी रेडी हो जाएगा फिर। तो अब यहाँ पे मैंने अपने सारे ड्राई मसाले डाल दिए हैं। कॉर्नफ्लावर और बेसन भी इसमें डाल दिया जाएगा। हरी मिर्च का पेस्ट, ये लहसुन डाल चला गया, अदरक भी चला जाएगा साथ में, टेंडराइज़र भी डाल देंगे साथ में, लेमन जूस और ये दही है। दही से कबाबों में मॉइस्ट मॉइस्टनेस आती है, सॉफ्टनेस आती है, मॉइस्ट रहते हैं कबाब इससे। और अब हम इसको बारीक पेस्ट बना लेंगे इन सब चीज़ों का। कीमा अच्छे से बारीक हो जाए तब तक हमें इसको ऐसे ही ब्लेंड करना है। तो कीमा हमारा बहुत अच्छे से बारीक पिस चुका है। इस पॉइंट पे मैंने कोयला भी जलने रख दिया था। तो कीमे को हम एक बोल में निकाल लेंगे। तो सारा कीमा हमने बोल में निकाल लिया है। अब इसको स्पैटुला की हेल्प से बीच में एक थोड़ा सा गैप बनाएंगे ताकि हम अपनी कटोरी बीच में रख सकें। आपके पास कटोरी ना हो तो जैसे मैंने ये एल्युमिनियम की कटोरी बनाई है, आप भी ऐसे बना लीजिए। और उस कटोरी को हम बीच में रखेंगे। इसके ऊपर जो हमने कोयला जलाया था वो रख देंगे और फिर फ़ौरन ही इसके ऊपर एक टीस्पून के बराबर ऑयल डाल के और जैसे ही धुआं निकलेगा इसको कवर कर देंगे। और हमें कीमा अब यहाँ पे दो घंटे के लिए मैरिनेट करना है। तो दो घंटे बाद हम अपने कबाब बनाना शुरू करेंगे।
दो घंटे हो गए हैं। तो यहाँ मैंने एक पैन रख दिया है गैस पे गर्म होने के लिए। गरम गरम पैन पे ही हम कबाब डालेंगे। साथ में मैंने एक ले ली है प्लास्टिक की स्ट्रॉ। आप चाहें तो कोई एक पेंसिल भी ले सकते हैं कबाब बनाने के लिए। तो ये मैंने स्ट्रॉ ले ली है। और ये मैंने ऑयल लिया है एक टेबल स्पून के बराबर अपने हाथों को ग्रीस करने के लिए। कबाब बनाते वक्त कीमा हाथ में चिपकेगा नहीं। तो अभी कोयला इसमें से निकाल देंगे और अपने साइज़ की पसंद के आप कबाब बनाना शुरू कीजिए। पहले इसकी एक बॉल बनाएंगे और उस बॉल के अंदर हम अपनी स्ट्रॉ को इंसर्ट करेंगे और इसको गोल कबाब की शेप दे देंगे। कबाब आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से उसका साइज़ रख सकते हैं। बस यही कितनी आसानी से कबाब बन के तैयार हैं, बिल्कुल परफेक्टली गोला कबाब बन गए हैं ये। तो ऐसे ही हम बाकी के कबाब भी अपने हाथों को बार बार ग्रीस करते हुए और अपनी पसंद के साइज़ के हिसाब से इनके कबाब हम शेप देते जाएंगे और सारे कबाब बना के रख लेंगे। जो पैन हमने गैस पे रखा था गर्म होने के लिए, वो हमने पहले से इसलिए रखा था ताकि जो है वो पैन हमारा अच्छे से गर्म हो। जब हम कबाब डालेंगे तो पैन फ़ौरन कबाब फ़ौरन पकने लगेंगे और उसका पानी रिलीज़ होने से पहले ही वो पक जाएंगे, तो हमारे कबाब बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेंगे। तो चलिए इसी तरीके से हम अपने बाकी के सारे कबाब बना के रेडी कर लेते हैं, फिर आपको आगे दिखाते हैं कि हम इसको कैसे फ्राई करते हैं। मेरी वीडियो की फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। कोई भी आपको रेसिपी पसंद आई हो और आपने ट्राई की हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको कोई और रेसिपी देखनी हो तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं ज़रूर बनाऊंगी आप लोग की फरमाइश पर। तो ये लें, सारे कबाब बनकर रेडी हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत स्मूथ कबाब बने हैं। अब हम इनको फ्राई करते हैं। पैन हमारा पहले से ही गैस पे गर्म हो रहा था। इसमें हम तीन से चार टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और इसमें कबाब डालेंगे, लेकिन सारे कबाब एकदम से फ्राई नहीं करेंगे, एकदम से क्राउडेड ना हो जाएं। और कबाबों को हमें बिल्कुल भी नहीं छूना है शुरू के तीन मिनट, और इसको हम कवर करके तीन मिनट तक पकाएंगे। और तीन मिनट बाद हम इसको पलट देंगे और फिर हम इसको सिर्फ दो मिनट और पकाएंगे ढककर ही। इस तरह से कबाब हमारे जूसी भी बनेंगे और आ, हम फ़ौरन नहीं टच करेंगे इनको, तो इसलिए टूटेंगे भी नहीं। अगर आप कबाब डालते ही इनको हिलाना शुरू कर देंगे तो ये कबाब टूट जाएंगे। तो तीन मिनट बाद हमने जब पलटा तो कबाब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके थे। अब हम इसको कवर करके नेक्स्ट फिर से दो मिनट के लिए कुक करेंगे। दो मिनट बाद जब हमने कवर हटाया तो कबाब हमारे परफेक्टली कुक हो चुके थे। इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है, बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है इसमें से। तो हम सारे कबाब इसमें से निकाल के जो बाकी के कबाब हमारे बचे हैं वो भी हम इसी ऑयल में ही फ्राई कर लेंगे। सेम वही प्रोसीजर रहेगा। तीन मिनट के लिए हम एक साइड से कुक करेंगे ढक के और उनको टच नहीं करेंगे तीन मिनट तक। और उसके बाद पलट के दो मिनट और कुक करेंगे।
तो ये तीन मिनट हो गए हैं, अब हम इनको पलट देंगे। बस ऐसे ही पलट के हम फिर से इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए इसे कुक करेंगे। और तीन मिनट बाद देखिए कबाब हमारे कितने अच्छे रेडी हो चुके हैं, कितना अच्छा कलर आया है। बहुत ही जूसी कबाब बने हैं हमारे। इसको एक प्लेट पे फिर निकाल लेते हैं और इसको फिर हम डिश आउट करके आपको दिखाते हैं। बहुत ही मज़े की खुशबू इसमें से आ रही है। तो ये लें जी, बहुत ही मज़ेदार हमारे गोलाकबाब बनके तैयार हैं। इसको मैंने पुदीने की चटनी के साथ सर्व किया है। बहुत ही मज़े के बने हैं, बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बने हैं। तो अगर आप ये रेसिपी ट्राई करें तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने ये बनाई तो आपको ये कैसी लगी। और अगर आपको मेरी वीडियो ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन हिट करना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। टिल then बनाते रहिए zaikamazedaar.